हलो दोस्तों फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब मैं बॉबी आरियन में आपका स्वागत है नीचे मैं आपको दिखा रहा हूँ नेरू कुंट जहां बिलकुल मांटें फ्रेश चिल्ड वाटर है और पिने वाला पानी है यह आप देखना चाहें तो इन्हें पिछली वीडियो शॉ यह नेरू कुंट मनाली में है आप देख सकते हैं यह रोड जारी है यह लेफ्ट में है तो अभी थोड़ी देर में नीचे चलता हूँ और आपको नीचे से भी सामने से दिखाता हूँ और आपको नीचे से दिखाता हूँ तो फ्रेंच अब मैं नीचे उतर चुका हूँ और आपको नेहरू पुई का नजारा है दिखाता हूँ यह आप देख सकते हैं यह इतनी बडी रॉक है बहुत उची बडी रॉक है तिसके पीछे से आता है यह माँटेन वाटर यह बिल्कुल चिल्ड है यह पीने वाला पानी है द्रिंकिंग वाटर है जो इतनी गाडियां यह खड़ी है यह सारी लगवग पानी पानी को बने के लिए खड़ी है यहां जितने भी टेकसी ट्राइवर है ब mini सब यहां से पानी कांज बरते हैं यह सामने आप नजारा देख रहे हैं यह सामने हनमान मंदिर है और यह लेफ्ट में बाय में यह नेरू कॉंड है आप देख सकते हैं काफी लोग यहाँ पानी भरते हैं यह पानी बहुत ही स्वच निर्मल मौंटेन वाटर है यह देखिए यह आप देख रहे हैं यह पानी भर रहे हैं पी भी रहे हैं यहाँ पीते भी है भरके ले जाते हैं काफी लोग तो फ्रेश आप प्रेंट्स आप जब भी यहां से क्रॉस करें मनाली से अटल टर्नल सोलांग वैली आप यहां से पानी भर सकते हैं बहुत ही गर्मी में भी यहां नेचर पानी है यह आप देख सकते हैं देखिए फ्रेंट्स आप देख सकते हैं फ्रेंट्स जिनको नहीं पता है वो तो सीधे निकल जाते हैं लेकिन जिनको पता है वो यहां पानी जरूर बरते ह क्योंकि इससे फ्रेश नैचुरल वाटर मुझे नहीं लगता है किसी बोतल वाली पानी में भी होगा इतना फ्रेशनेस तो ये देखिए ये सारी गाड़िये खड़ी है पानी भरने के लिए बहुत ज्यादा दूर नहीं है बनाली से ये मुश्किल से दो किलोमेटर होगा दो से धाई किलोमेटर होगा जादे आदा और ये सामने जो में जारा देख रहे हैं ये अचल्टनल को रास्ता जाता है सोलांग वैली को जाता है ये ये मेरी बाइट खड़ी है